देख सकते हैं गाइस उधर गाय चल रही है, इधर गाय भैंसे। Hi guys, welcome to my new vlog. कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे गाइस। तो गाइस आज देख सकते हैं मैं यहाँ पर हूँ, कहाँ पर हूँ मैं वो आप हर एक चीज़ आपको बताने वाला हूँ। लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक जरूर करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो गाइस आप देख सकते हैं मैं इस वक्त वो काम कर रहा हूँ गाइस, बिल्कुल ओल्ड काम जो कि पहले पुराने ज़माने में होता था वही काम कर रहा हूँ गाइस। जहाँ से मेरी गाइस ब्लॉगिंग कोई वीआईपी गाड़ी में नहीं हो रही है, कोई वीआईपी जगह पे नहीं हो रही, हमारी ब्लॉगिंग इस वक्त वहाँ हो रही है जहाँ पे गाइस आप सबकी एक मातृभूमि होती है, जहाँ से आप, आप सबकी हमारी सबकी शुरुआत हुई है गाइस। वहाँ से जहाँ, जहाँ से गाइस हम लोगों की स्टार्टिंग हुई है, बिल्कुल वही काम वही सब कुछ। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ गाइस, और बहुत ही अच्छा व्यू यहाँ का है। बड़े-बड़े बंगला, बड़े-बड़े पार्क नहीं, बल्कि, बल्कि जो हमारी मातृभूमि है जहाँ से हमारी स्टार्टिंग हुई, जो कि हमारी जननी थी, वहाँ से जो है गाइस आज मेरी स्टार्टिंग वहीं से मैं vlog स्टार्ट कर रहा हूँ गाइस। तो आप लोगों से ये बातें सब ज़रूर जुड़ी होंगी, आप लोगों की शुरुआत वहीं से हुई होगी, चाहे आप लोगों की हो ना हो, पर आपके पूर्वजों की हर किसी की शुरुआत वहीं से, यही सब काम काज से गाइस। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हरियाली है गाइस। और मेरे पीछे जो इधर आप देख सकते हैं गाय भैंसे सब चर रही गाइस। और आज मैं आपको बताते, बता देता हूँ गाइस कि मैं यहीं पे जो है अपनी गाय भैंसे चरा रहा हूँ गाइस। और, और गाइस हम लोगों का प्रथम कर्तव्य यही है कि हम लोगों को कभी अपना इतिहास नहीं भूलना चाहिए। हमारे पूर्वजों ने काफ़ी मेहनत की तब जाके हम लोग इस मुकाम पे हैं। बड़ी-बड़ी गाड़ियों में, एसी रूम में, बड़े-बड़े मकानों में हम लोग रह रहे हैं। तो सब यहीं से शुरुआत होती थी गाइस, यहीं से शुरुआत थी गाइस हर एक चीज़ की। तो आज मैं बहुत अच्छी vlogging कर रहा हूँ गाइस, और आप सबको एक एक चीज़ यहीं पे दिखाने वाला हूँ क्या क्या यहाँ का मस्त व्यू है, कैसी खेती किसानी यहाँ पर है गाइस, और कैसे गाय भैंसे यहाँ पे चल रही। बहुत ही मस्त व्यू भी यहाँ का है और बहुत ही पुरानी यादों वाला जो है कहानी भी है गाइस। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो पूरा देखना, वीडियो चलो वीडियो को लाइक ज़रूर करना प्लीज़, मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे, क्योंकि आप लोग उन लोगों को लाइक करते हैं और जो आपका जो आपको लाइक गाइस करना चाहिए, जो आपका प्रथम कर्तव्य है गाइस, जिन चीज़ों को आपको लाइक करना चाहिए, इन चीज़ों को आपको पसंद करना चाहिए, उन चीज़ों को आप लाइक करिए प्लीज़ गाइस, मेरी रिक्वेस्ट है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मैं गाइस यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे गाय भैंसे कितनी चल रही हैं, वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ गाइस, और यहाँ पे क्या क्या खेती वो भी मैं आपको दिखाऊंगा गाइस। देख सकते हैं गाइस उधर गाय चल रही है, इधर गाय भैंसे सब चल रही हैं। कितना सुंदर, कितना अच्छा नज़ारा है, कितना अच्छा व्यू है गाइस। आपकी यादों को ताज़ा कर दे। इन चीज़ों को लोग देखने को आजकल तरस रहे हैं गाइस। तो मैं मेरे माध्यम से आप ये सब चीज़ें देख सकेंगे गाइस। बल्कि अब तो बड़े-बड़े शहरों में ऐसी चीज़ें, ऐसा व्यू, ऐसा नज़ारा कहाँ रखा है गाइस। इनकी गाय को चरते हुए देखें, भैंसों को चराते हुए देखें, बेहतरीन नज़ारा देखें, अच्छे अच्छा व्यू देखें, खेत खलिहान देखें, ये अब सब कहाँ रखा है गाइस बड़े-बड़े शहरों में। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ गाइस यहाँ पर। प्लीज़ आप गंभीरता से इस चीज़ को देखना और महसूस करना आपको बहुत अच्छा फील होगा गाइस, और रिलैक्स भी फील होगा इन सब चीज़ों को देखते हुए। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इधर आप देख सकते हो ये गाइस यहाँ पे ये खेत भी हैं जहाँ पर इन गायों भैंसों के लिए यहाँ पे इसको चरी बोलते हैं, ये लगी हुई है, यही चीज़ें इनको खिलाई भी जाती हैं गाइस। इधर आप देख सकते हैं हर एक चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ गाइस। इधर का मस्त व्यू, ये खेत खलियान, ये मैदान गाइस, हर एक चीज़ यहाँ पे चरते हुए यहाँ पे गाय भैंसे, कितना अच्छा नज़ारा है, कितना अच्छा दृश्य यहाँ का लग रहा है गाइस। आप ज़रूर इसे जो है महसूस करना गाइस कि आपको कैसा लग रहा है। हर एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये इधर आप देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पे अच्छी जगह पे बहुत अच्छी लोकेशन है। यहाँ पे बगल में मकान भी सबके यहाँ पे बने हुए हैं और यहाँ का नज़ारा, यहाँ का व्यू भी बहुत मस्त है गाइस। आप देख रहे हैं, आपको कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताना गाइस। और ये इन्हीं के खिलाने के लिए ये चरी है, इसको काट के और फिर ले जाके घर में मशीन में काट के और वहीं पे इन जानवरों को, इन गाय भैंसों को खिलाया जाता है। ये चीज़ आप देख रहे हैं गाइस। गाइस यहाँ का व्यू आपको कैसा लगा? आपकी कुछ यादें ताज़ा हुई, कुछ लोग इन चीज़ों से पहले जुड़े होंगे लेकिन अब हो सकता है नहीं जुड़े, क्योंकि ऐसा बहुत सा होता है कि हम लोग आगे बढ़ जाते हैं फिर इन चीज़ों को भूल जाते हैं। लेकिन चलो कोई बात नहीं, भगवान जैसा करता है वो ही अच्छा करता है। आप लोग जहाँ भी रहिए अच्छा कमाइए खाइए, पर अपनी मातृभूमि, अपनी जो है पुरानी यादें कभी नहीं भूलना चाहिए। इन चीज़ों को ज़रूर याद रखना चाहिए। और प्लीज़ अगर हमारी द्वारा दिखाई गई ये चीज़ें आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। और वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए बाय।